के समय एक और बार मिलके परमेशुर को अस्तुति करने के लिए आराधना करने के लिए परमेशुर एक अच्छा आवसर खोला इसलिए मैं परमेशुर को धनिवाद करता हूं इस COVID-19 के इस परिस्थिती में भी परमेशर को याद करके परमेशर के साथ समय काटने के लिए परमेशर अच्छा आवसर है हमारे जीवन में खोल के दे रहे हैं इसलिए मैं परमेशर को धनिवाद करता हूँ पिछले दिनों में हम परमेशर के वचन से कलीशिया के बारे में हम देख रहे थे कलीशिया के सदस्यों की नामिकरन के बारे में हम लोग पढ़ रहे थे उसमें हमने देखा भाईयों की हिस्सा हम लोग पढ़ते हुए आ रहे थे तो आज भी हम उसी के आखिरी दौर पर हैं आज उस भाईयों का हिस्सा को मैं कंप्लेट करना चाहता हूँ इसलिए हम अपने बाइबल को खोलते हैं दे बुक आफ हीब्रू चाप्टर एट वर्स इलावन इब्राहियों का किताब आठवा द्याए उसका ग्यारवा मचन परमेशर की धनिवाद वहां पर बताएं ग्यानुवा में देख सकते हैं उसकी ग्यारवा वचन एक और बार पढ़के देखते हैं तो उधर देख सकते हैं देखाना शिक्षान ना देगा प्रभी को प्रभू को पहचान उसके बाद रिखाना है तुम्हें यहां पर बताए गया यह जो वचन इबराईयों का किताब आठवा दिया है उसका आठवा वचन से लेकर बारवा वचन की जो वचन है यह ये रम्या का किताब से लिया हुगा एक वचन है तो यहां पर बताए गया अनुबव में पुराने कवरेंट और नया कवरेंट के क्या भिन्नता है डिफरेंस क्या है उस चीज को बरनन करते हुए लिखा गया है पुराना वाचा और नया वाचा इसके अंतर क्या है इसमें differentiation क्या होता है उस चीज के बारे में बताया हुआ अनुवाव को इधर प्रकास किया हुआ लिखा गया है उसलिए उसकी 11 मचन में बताये गया कि पुराने नियम के व्यवस्ता में लोगों को क्या करना चाहिए परमेश्वर के बारे में बताने की जरूरत फ़ड़ रहा है वगर नये नियम के हिस्टे गयं करने की जओ रर आ परमेश्वर खुद हमें क्या कर रहे हमारे अंदर प्रेरेमा देते हैं अ है था हो क यिश्वर ही क्या करेंगे उपउयुक्त समयमें में क्या करेंगे चीज्वों को बोलकर हमें क्या कर देंगे सहायता दिलवाएंगे पुरातन नियम के और पुरातन व्यवस्ता के और नया व्यवस्ता के दोनों के अंतर क्या है मतलब पुरातन व्यवस्ता में इश्यू मशी छिपे दिखाई देते हैं मगर नया नियम के व्यवस्ता में परमेशर क्या दिख पढ़ रहे हैं मगर नया नियम के विवस्ता के हिसाब से परमेशर क्या कर रहे हैं छिप छिप कर नहीं बल्कि खुलम खुला इसलिए इश्यू मशी के जनम होने के बाद नया नियम का अनुभाव नहीं तो नया नियम का कवनेंट शुरुवात हो गया तो इधर बताये गया वचन में देख सकते हैं किसी भी भाईयों को क्या नहीं करनी की जरूरत परमेशर के बारे में बोलने की जरूरत ने क्यों ताकि नया नियम का विवस्ता इस तरीके से है कि वो नया नियम का विवस्ता परमेशर हमारे हृदयों में क्या कर दिये लिख के रख दिये पुरात पत्थरा था पत्थर वाला था पत्थर वाला तूडने के बाद लकडी के उपर क्या किया गया लिख के रख दिया गया अलो नया नियम का व्यवस्ता परमिशर ने क्या किया परमिशर के आत्मा के दुआरा परमिशर हमें क्या कर दिये लिख कर दिये है इसलिए यरम्या के कि 31 के अध्याय में यह रम्या के करा भविश्यवानी बोल रहा है उसी भविश्यवानी के कोट को क्या क्या पाउलस ने क्या कर दिया रोमन का चर्च को बताने के लिए नहीं तो रोम्या का चर्च के भाईयों को बताने के लिए क्योंकि उनके अंदर भी थोड़ा बहुत डाउ उसको क्लियर करने के लिए पाउलस क्या कर रहे हैं यरम्या के किताब से ही वही वचनों को क्या करके लेकर कलीसिया को सिखा रहे हैं कि पुरानी व्यवस्ता को परमेश्वर ने क्या किया एक नया पहचान देकर एक नया रीती देकर एक नया शदीकरन देकर परमेश्वर हमें रिप्रेजंट किये इसलिए पुरातन नियम की व्यवस्ता क्या कर रहा है मनुष्य परमेश्वर के लिए करने वाला एक अनुभव है वो नया नियम के अनुभाव में नया नियम के नया नियम के विचार क्या है ये शुमसी सब कुछ कर लिये हैं आज हमें क्या करना है विश्वास के द्वारा उन चीजों को एकसप्ट करना पड़ता है पुराने नियम में एकसप्ट नहीं हमें खुद प्रहतन करना पड़त उस चीज़ को पाउलस क्या कर रहे हैं बता रहे हैं पुराने नियम को पुराने व्यवस्ता को पुराने वाचा को परमेशर इशु मशीन ने क्या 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 कुछ नया कर दिया अलग नहीं किया बलकि नया कर दिया थोड़ा और उसको क्या कर दिया शुद्धी करण करवा दिया ने तो कुछ और बलप्राप्त करवा दिया कुछ मिलाया कुछ नहीं पुराने कावनेंट में जो कुछ भी है उसी चीज को परमेशर कुछ और तरीके से क्या कर दिये नया कर दिये ताकि पुराने को भी हम क्या कर सके पकड सके नये को भी हम पकड सके ताकि नये पुराने को एक साथ मिला के परमेशर के लिए कुछ न कुछ कर सके परमेशर के लिए जीवन जापन करके कर सके उस व्यवस्ता को स्थिर करने के हिसाब से परमेशर ने क्या क्या पवित्रात्मा की एक योग्यता परमिशर हमारे जीवन में दिए पुराने नियम में पवित्रत्मा आते जाते रहता था नया नियम में पवित्रत्मा आते जाते नहीं एकदम स्तिर हमारे साथ रहे कर हमें चलवा के लेके जाने वाली अनिवा इसलिए नया नियम की वाचा क्या है हमारे पाप के विशे में पूरी तरीके से क्या हो गया एक finished product issue machine ने सूली पर कर दिया इसलिए किसी को हमें याद दिलाने की जरूरत नहीं है किसी को हमें याद दिलाने की की नया नियम का ये है पुराने नियम की जरूरत नहीं खुद एक व्यक्ती उधारी पाने के बाद नया और पूराने नियम के अंतरता को क्या कर सकते है वच्चनों को पढ़कर जान सकता है इस़ी यह यह फुश्टक को लिखतेES VAKT चर्चके भाईए लोग क्या करने लगे जाते हैं नये नियbu में रुख कर ही पूराने नियम को क्या कर रहे थे फोलो करने के कोशिश कर रहे थे जैसे की सबत शनिवार दिन की आराधना फिर याजक कतुव फिर इश्यमशी की क्या बोलते हैं इश्यमशी की हाईप्रिस्ट याजक कोने उस छीज में बहुत सारे डाउट्स कलीसिय के अंदर थी उसका डाउट को हटाने के लिए पाउलस ने क्या किया इन वचनों को लेकर बताया गया इसलिए उसके तेरवां वचन में बताया गया देखो उसका आट का तेरा देखा ना उसका मिट जाना हनुवारी है बने नया को जब ला दिये तो पूरान को क्या हो गया मिटा कर नया को कुछ और नया पैचन परमेशर इशू मशीन दिये इसलिए नया नियम में किसी को भी क्या नहीं करने की ज़रुरत किसी को भी बार बार दुहरा के बताने की ज़रुरत नहीं है खुद एक व्यक्ति वचन पढ़ने पर खुद एक व्यक्ति परमेश्वर के साथ संगती मनाने पर उन सब चीजों के बारे में विवर अन परमेश्वर क्या कर सकते हैं एक व्यक्ति को दिला सकते हैं वो है नया नियम का स्रेश्टता वो है नया नियम का पहचान वो ही नया नियम का पहचान ने क्या कर दिया लोगों को इशुमशी के उपर आधारित होने के लिए आस्रेवान कर रहा है इसलिए नया नियम का वाच्चा का पूरी तरीके से किसके उपर आधारित है इशुमशी के उपर आधारित है इशुमशी के सिवाए और कोई भी हमारे जीवन में क्या नहीं कर सकता कुछ भी उन्नती नहीं दे सकता इसलिए व्यवस्ता की कुछ सिध्धांत नहीं हमें आस्रेवान करना नया नियम के पहचान में यीशु मशी के उपर आस्रेवान होने पर बाकि सब कुछ चीजे यीशु मशी से हमे के उपर केंद्रित हैं सब नियमें व्यवस्ता हैं सब कुछ किसके उपर इस्यू मशी संग्टर बन गए मज्ञवर्ती बन गए इसलिए आज हमें इस्यू मशी के उपर आश्रेवान होना ज़रूरी है इसलिए आज कलीश्या के सारे सदस्य वचनों से भी अधिकतार क्या इस्यू मशी के उपर आधारित होने का कोशिश करना चाहिए डिपेंडिंग ओन जीसस इस्यू मशी ने किया हुआ त्याग इस्यू मशी ने किया हुआ सब कुछ बलिदान वही चीज को बहुत कॉंसेंट्रेट करना के ज़रूरी है इसलिए एक मनुश्य उधारी पाने के लिए इस्यू मशी के वह क्या करना चाहिए अपने उधार करत के रूप में किया करना करना जरूरी है इसलिए एक मनुश्य य का प्रभू बोलना है तो किसे पवित्रात्मा की जरूरत है बहुत है यह जो taking है dos पुराना नियम का वाषा केवल किं के लिए इस्राइलियों के ही लिए था इस्राइलियों के सिवा किसी और को उसमें क्या नहीं एंट्री नहीं थी मगर नया नियम का जो वाचा है वो सब को क्या कर दिया फ्री एंट्री दे दिया वो फ्री एंट्री कहां से हमें मिला इशुमशी से हमें मिला जो इसलिए हमारा परफेक्ट एग्जाम्पल कौन है इश्यमशी है उस चीज को पाउलस यहां पर बता रहे हैं किसी मुनिश को पुराने रिवाजों के बारे में पुराने चीज़ों के बारे में कुछ याद दिलाने की जुरूत ने कुछ भी याद दिलाना है तो पवितरा आत्मा उपयुकत समय में आत्मी लोगों को क्या कराएगा याद दिलाएगा. इसलिए पुरानी नह्या नियम की व्यवस्ता पर में पर अपने के हमारे रिधय में लिखे इसलिए किसी को भी इस वच्चनों को क्या करने की जरूरथ नहीं बता कर ग्यान देने की जरुत नहीं किसी का ग्यान देने पर कोई मुदारी नहीं पा सकता किसी को experience बोलने से उदारी नहीं पा सकता उदारी पाना है तो वो व्यक्ति कहां पे आना है इस शुमशी के पास इसलिए इस कलीसिया में भाई लोग क्या कर रहे थे शुमशी की उपर आस्रेवान ना करके लोगों को किसके उपर आस्रेवान करवा रहे थे मुसा की व्यवस्ता के उपर नहीं तो पुराने वाचाओं के उपर लोगों को आस्रेवान करके डरा दे रहे थे कि आज भी लोग डरा रहे हैं क्या बोलते हैं तुम्हें याजी की अवस्तर पहना है डरा रहे हैं लोगों को नहीं वो फिनिश्ट है पुराने रिवाजों को आज भी लोग क्या कर रहे हैं कंटिन्यू कर रहे हैं इसलिए क्या करते हैं गवी पुनोरिधान के दिण कहा निकल जाते हैं सब है के दिाा इस बिटोड़ में प्राइडी के दिन सब कहाँ निकल जाते हैं क्या क्या करते हूँ लोगक्य वोगों को डरा रहें हैं वो लोग इश्यू मसी से अधिक क्या दूसरे चीजों के ऊपर केंदरी तो रहे हैं इसलिए आज इस नएया नियम के वाच्छे के हिसाब से हमारा डिपेंडन्टी हमारा आस्रा इशु मसी के ऊपर होना चाहिए किसी मनुष्य किसी व्यक्ति किसी अनुष्ठान किसी एक्सपीरियंस किसी नॉलेज्च के ऊपर नहीं से बारवा वचन में बताए गया सब प्रकार के गलतियों को बारवा वचन एक बार पड़ेगो देखो ना उनके पापों को मैं क्या नहीं करूंगा आई शाल नौट रिमंबर एनी मोर मैं कभी भी उस कुन चीजों को क्या नहीं करूंगा याद नहीं करूंगा क्यों जो व्यक्ति इस्व मशी के उपर आधारित है वो उस व्यक्ति के पाप के बारे में परमेशुर को चिंता करने के लिए टाइम ही नहीं है जो व्यवस्ता के उपर आधारित है उसके बार में पर्मिशर बहुत कंसंट्रेट करेंगे क्यों उसके अंदर पाप किस रिष्टता है अगर एक व्यवस्ता को पूरण करने के लिए जाएगा तो कभी भी उसकी पाप के विशे में क्या नहीं मिलेगी उधारी नहीं मिलेगी रहाई नहीं मिलेगी तो व्यक्ति कैसा ठेहरेगा पापी ठेहरेगा मगर एक व्यक्ति इशुमशी के उपर आसरेवान होने पर उसके पाप के विशे में क्या हो जाएगा एक हिसाब खिताब क्लियर हो जाएगा इसके द्वारा उसको और कभी भी पूंको क्या नहीं करते याद नहीं करते कि कि अ-फुरि APP आने के बादी परमिषर अगर पाप को कि याद करेंगे तो इसकार्थ को सब्सक्ति हम लोग 50-50 हैं हम 50-50 हैं इसलिए पर्मेशर हमारा पाप याद करता है इसलिए खलीश्या को क्या बता रहे हैं भाईयों को क्या बता किसी को किसी चीज की वियाद करने की जरूरत ही नहीं पवित्रात्मा उपयुक्त समय में वच्चन उपयुक्त समय में इश्युमशी उपय उक्ते समय में लोगों को क्या करेगा बताते रहेगा हलो हमारा स्वच्मन हमसे बात करेगा वो है नया नियम का क्या बाचा नया नियम क्यों दिया गया ताकि इशु मशी को और अधिक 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 जान पारे जानकारि लाप पाए इशु मशी को और अधिक अधिक ग्यान प्राप्त कर सके इशु मशी को अगर एक व्यक्ति पहचान लिया एक व्यक्ति ग्यान प्राप्त कर लिया तो पुराने नियम के वाचावों को इश्यू मशी का पूर्णता में दिखाई देगा इश्यू मशी के अंदर दिखाई देगा इसलिए हमें आसरेवान इश्यू मशी के उपर होना जरूरी है नया नियम का हिसाब से इश्यू मशी के उपर आसरेवान इसलिए आज भी इस्राइल इस्राइली लोग नहीं तो यहुदी लोग इश्व मशी के उपर आश्रेवान नहीं है किसके उपर आश्रेवान है आज भी पुराने नियम के व्यवस्ताओं के उपर आश्रेवान है उनका परिस्ति कितना कठोर बन गया है हर महिना हर साल हर दिन उनके लिए क्या है कुछ ना कुछ बली चड़ाते रहना चाहिए कुछ ना कुछ करते ही रहना चाहिए मगर नया नियम में जो वेक्ति इशुमशी के ओपर आधारित है जो कलीशिया के अंदर योगिदान पाए है वो इशुमशी से सब कुछ पा रहा है फ्री सप्लाई इसलिए इसलिए पुराने नियम और नया नियम को हो मिला मत दो पुराने और नये के बीच में कौन आया गया इशुमशी आ गया हमें क्या करना चाहिए इशुमशी के ओपर आधारित होकर इशुमशी को पूरी तरीके से जानकारी पाकर क्या कर सकते है नये से पुराने को भी क्या कर सकते है एक समान परमेशर के सनीदी में आत काम्या भी ले सकती है अपना प्रयत्न की जरूरत नहीं है बलकि इश्यू मशी के उपर आस्रही ही हमें क्या कर साएगा कलीश्या में भाई बना कर चला सकता है अब पहली युहना उसका दूसरा द्या उसका नवा वचन फस्ट जॉन चाप्टर टू वस्ट नाइन अगर जो कोई कहता है मैं जोती में हूँ और अपने भाई को क्या करता है वेर रखता है हेट करता है तो वो क्यों ने कहां है अंदेरे में है क्योंकि कभी भी एक वेक्ति ही रोष्णी में रुक कर अंदेरे का काम नहीं कर सकता क्योंकि रोष्णी और अंधेरे में क्या है बहुत अंतर है रोष्णी कौन है इस्यू मशी है अंधेरा कौन है शैतान है रोष्णी में रुखकर एक वेक्ति शैतान का काम नहीं कर सकता अंधेरे में रुखकर एक वेक्ति रोष्णी का काम कर सकता है मगर रोष्णी में रुखकर एक वेक्ति अंधेरे का काम नहीं कर सकता है अगर एक वेक्ति रोष्णी में है तो वो रोष्णी में ही रुखकर काम करना जाए रोष्णी में क्या है प्रे में हम्दडिदी है दया मगर अंधेरे में क्या है दुष्टता मौत दरद मारने वाली अनुबव आत्मिक नश्ट इधर बताए गया क्या है अगर कोई रौश्णी में है नया नियम का सुसामाचार क्या है रौश्णी का सुसामाचार रहे इसलिए हीशुमशी ने कहा मैं जगत का जोती हूं तुम भ लाइट ऑफ दे वर्ल्ड इशुमशी का वचन लाइट है तेरे वचन मेरे पाओं के लिए क्या है दीप है परमेशर हमें जोती में क्यों रखे हैं ताकि हम लाइट बनकर जीवन जापन करें तो कभी भी हम किसी को क्या नहीं कर सके हेट नहीं कर सकते कि लोगं आपस में हीट कर रहें क्योंकि दूसरे भाई के अंदर की जो अच्छा हो बुरा और जो कुछ भी हो वो हमें पसंद नहीं आ रहा है अगर पसंद नगीं आ रहा है तो उसका अर्थ क्या है हम खुद भिन्नता ला रहे हैं, इसलिए कलीशिया के अंदर भिन्नता नहीं आई, नहीं आनी चाहिए, भिन्नता का आत्मा कौन लाता है, शैतान लाता है, इसलिए पहले वाचन, जो इब्राईयों का किताब में भी हमने पड़ा, वहां पे भी भिन्नता दिखाई दे रहे थ आचे वो क्या है भिंदनता सुपलिट है उस अस्पलिट को हीसी मशीब से बाऊरे में कह C मिला दिया इधर भी देख सकते हैं वह चीज है भिंदनता कैसी बिन था रोश्णी में रुक कर अपने भाई क्या कर रहा है हेट कर रहा है तो वह व्यक्ति कहां पर है रोश्णी में नहीं है कहा है अंदेरे में है इसलिए उदर क्या बताएगे देखो फिर एक बार उसके दावा मचन पढ़के देखो दस्वा मचन जो कोई अपने भाई भाई से प्रेम रखता है रहता है देखा ना ठोकर नहीं कहा सकता इंग्लिश में क्या लिखाना है किसी और को ठोकर नहीं दिला सकता वो भी ठोकर नहीं खाएगा किसी और को ठोकर नहीं देगा आईदर he won't stumble or he won't allow anybody to stumble वो गिरेगा नहीं किसी और को गिरने भी नहीं देगा क्योंकि वो कहाँ पर है जोती में है जोती में जब एक वेक्ती है वो रोश्नी देता है रोश्नी में जब एक वेक्ती है कभी भी वो गिरेगा नहीं किसी और को भी गिराएगा ने मगर ए विक्ति कम गिरता है जब उसके अंदर अंधकारता पूर्णा रोश्णी निकल जाकर अंदेरा जब चा जाता है तब क्या हो जाता है वो गिरने लाइक बन जाता है इसलिए कलीशिया के सदस्यों के बारे में क्या बताएगा लोगों को गिराने वाले नहीं खुद गिरने वाले नहीं सब को खड़ा करने वाले अनुभाव रोश्णी में जो कोई भी है उस जगा में लोग क्या के खड़ेंगे इसलिए बाइबल के तुम जगत के जोती हो यू आर दा लाइट अफ दे वर्ल्ट लाइट कभे नीचे ने रहती ह हर्दम उपर ही रहता है जब कोई अंधेरे में है वो नीचे रहेगा अगर किसी को अंधेरे में कुछ काम करने की इच्छा है तो उसका पसंद अंधेरा ही है डिस्को डैंस क्लब सब देखो सब अंधेरे में काम चलता है मगर रॉष्णी में बहुत कम बाइबल कहती है तुम जगत के जोती हो तुम रॉष्णी हो रॉष्णी क्यों दिया गया ताकि तुम ना गिरो किसी और को भी ना गिरा सको वो है कलीशिया की स्रेश्ट वान तुम नहीं गिरोगे तुम किसी और को गिरने नहीं दोगे क्योंकि तुमारे उपर क्या है लाइट है यूह रिषीव दा लाइट इसलिए योहना यहां पर स्ट्रिक्त दिती से क्या बोल रहा है कि प्लीज तुम रोष्णी में रुक कर अंधेरे की काम मत करो रोष्णी के अंदर अंधेरे का प्रभुत्व ना लाओ रोष्णी में रुक कर अंधेरे को क्या करो ब्लॉक करके रखो अभी उसी पहली होना चार का बीसमा बचन पढ़के देखो हाँ चार का बीस तो वह जूटा है उसके बाद क्योंकि जो अगर कोई बोलता है मैं परमेशर से प्रेम करता हूँ और अपने भाई को एकसप्ट नहीं कर पा रहा अलो अपने भाई को उसी वही तो हिट करेगा ना हलो कलीशिया के अंदर भाई चारा क्या है सब के लिए एकसप्टिंग है चोटा नहीं बड़ा नहीं उचा नहीं जात नहीं धरन नहीं भेज नहीं भाव नहीं कुछ नहीं सब एक समाने चर्च एक हॉस्पिटल है हॉस्पिटल में सब को इंट्री है आयना ना सब के लिए एंट्री है अगर हम सब को एकसप्ट नहीं कर रहे है तो उसका अर्थ क्या है हमारे अंदर कुछ जूटा पन है जूटा कौन है शैतान है आयना अगर कोई परमेशर को प्रेम करता है तो कभी भी वो उसके अंदर क्या जूटा पन की प्रभाव रखेगा नहीं वो सच्चाई से काम करेगा सब को एकसप्ट करेगा यह किसके बारे मैं पताएगे जाते हैं ना उन जमानों में कलीशर के अंदर बहुत सारे गलत रीती से परमेशर के वचन बोलने वाले सेवक लोग आना शुरू किये चर्च के अंदर वो लोग आकर क्या बोलने लगे हम परमिश्वर को प्रेम करते हैं मगर वो लोग क्या करते हैं कलीशिया के अंदर भिन्नता ला रहे थे कलीशिया को क्या करते हैं तोड रहे थे अलो अगर कोई कलीशिया को तोड रहा है सोच लो वो शैतन का पार्टी है बहा से पैसा ले रहा है शैतान के पाती ने तो शैतान के कमपनी से पैसा ले रहा है कलीशिया को अगर कोई तोड़ रहा है कलीशिया के अंदर अगर भिन्नता कोई ला रहा है कलीशिया के अंदर अगर जूटे वादाएं देता है तो चोच लो वो कभी भी परमेशर के और से नहीं आया इसलिए इदर युहना स्पस्ट रीतिस स्टेटमेंट देके बोल रहा है कोई भी व्यक्ति परमेशर को प्रेम अगर करता है कभी भी कलीशिया के अंदर भिन्नता का बीज बोयेगा नहीं हो सकता है लोगों को कलीशिया के अंदर वचन की वचन की ग्यान के विशे में बिन्नता हो सकती है वचन के ग्यान के विशे में बिन्नता हो सकती है क्योंकि सब एक समान नहीं है समझ रहे हैं मेरी बात जो वचन पढ़ रहे हैं जो वचन सुन रहे हैं जो वचन जाने हैं वो वचन के विशे में भिन्नता हो सकती है मगर पवित्रात्मा में भिन्नता है नहीं अगर जादा तर परमेशर के लिए समय काटने के लिए समय समर्पन करने के लिए शुरुआती देंगे पवितरात्मा के लिए पवितरात्मा को अवसर अगर देंगे तो परमेशर हमारा उसका वचन की confusion को भी परमेशर हटा सकते हैं मगर इधर क्या बताए गया गलत सुसमाचार बोल कर लोग कलीसिया के अंदर किस नाम पे आ रहे हैं हम परमेश्वर को प्रेम करते हैं उस वाचा को लेकर कलीसिया के अंदर आके गुशते हैं गुशने के बाद ये लोग क्या करते हैं कलीसिया को तोड रहेते हैं कलीसिया को दो क्या करते हैं भिनता लाते हैं स्प्लिट कर देते करने के बाद लोगों को क्या जूटे वादा तो बाइबल क्या कहती है वो कभी भी वो लोग कहां से नहीं है परमेशर से ही नहीं एक और बार पढ़ो उसका बीस्वा मचन हलो परमेशर से भी क्या नहीं रख सकता है प्रेम नहीं रख सकता है इसलिए यहना स्पास्टवीती से बोलता है परमेशर को नपरेम करने वाले लोग कलीसिया के अंडर आकर क्या करता है भिन्नता तो लाता है उस भिन्नता को लाते है वक्त कलीसिया क्या करना चाहिए ऐसे विक्तियों से जाग्रत रहना चाहिए इसलिए 20 वाँ और 21 वचन चाहिए गर हम लोग पढ़ते हैं तो देख से वह एक कमेंड के हिसाब से बताए गया आग्यां के हिसाब से बताए गया अभी उसी युहना पहला दिया उसका चवावचन पढ़के देखो और तरह क्लियर होगा एक का छे हाँ हलो हमारा सहवास परमेश्वर के साथ है और हम कहां चल रहे हैं अंदेरे में चल रहे हैं मतलब पाप में चल रहे हैं किसके बारे मैं बताए गया कलीश्य के अंदर जो फॉल्स टीचर्स लोग हैं गलत वचनों को बताने वाले लोग नहीं तो गलत रीती से परमेश्वर को पहचान कर गलीश्य के अंदर आये हुए लोग हैं वो लोग क्या बोलते हैं हम लोग भी परमेश्वर के साथ क्या मनाते हैं संगती मनाते हैं हमें भी परमेश्वर के साथ रिस्ता है मगर वो लोग क्या काम करते हैं काम कहां करते हैं अंधेरे की काम करते है वह क्या क्राइक यह लिए एक subtle क्या प्रक्टिस ने करते हैं सच क्प्राक्टिस नहीं करते ही तो है अलो सच को एक्प्र प्रक्टिस मतलब कि एक्सरसाइस के एक्सराइज इंग ट्रूथ फिं लोग क्यों जाते हैं जिन में लोग जाते क्यों हैं सिक्षन पाने के लिए कैसे है शरीर का सिक्षन क्योंकि शरीर में क्या बढ़ जाने के कारण चर्बी बढ़ जाने के बार कारण उस चर्बी को क्या करने ने सिक्षन दे कर कंट्रोल में रखना तो कलीसिया के अंदर हमारा काम क्या है बाइचारा फेलोशिप परमिश्र हमें क्यू दिये ताकि सच्चाई को हमारे अंदर जूट जूटा पन आ सकता है जूटे पन को सच्चाई में क्या करना प्राक्टिस करना जूट बोलने की आवसरें आएगी जूटा निकल जाने की परिस्तितियां आएगी उस समय हमें क्या करना चाहिए प्राक्टिस करना है सच्चाई के लिए हलो प्राक्टिसिंग रूट एक जूट बोलेंगे तो हजार जूट बोलने पड़ेगी उसको क्या करने के लिए उस जूट को सच करने के लिए हजार हजार बोलेंगे कभी वो जूट सच रहेगा क्या कभी सच नहीं होगा अरे जूट बोलने वाली परिस्तिती में सच बोल दो तो जूट बोलने ही नहीं पड़ेगी वो है practicing truth अगर हम पर्मेशर के कलीशिया में हैं हम पर्मेशर के सथ संगती मना रहे हैं और हमारे अंदर अगर अंधकार के लिए पाप के लिए अगर आवसर ही नहीं देंगे तो हम और कैसा पापी बन सकते हैं मेरा पॉइंट लियर हो रहा है इफ वी आर इने फैलोशिप विद गाड़ और वी डू नौट डेवलप टेंडेंसी तो अर्ट्रेंस और सिंग हाओ कैन वी वी सिनर्स हम कैसे पापी बन सकते हैं क्योंकि हम पाप के लिए अवसर ही नहीं दे रहे जूटेपन के लिए अवसर हमारा सौभाग्यता मजबूत बनेगा कलीसिया मजबूत बनेगी अब उसकी आठीवी वचन पढ़के देखो आठीवी वचन अगर इसका अर्थी है नहीं हमारे में पाप नहीं है क्या पाप है मगर उस पाप को क्या करने नहीं देते हैं ब्रीड होने के लिए नहीं देते हैं क्या होने के लिए नहीं देते हैं बढ़ने के लिए नहीं देते हैं तुमारे खून-खून में क्या है उसको प्राप का प्रभाव है मगर उसको डेवलप करने के लिए नहीं देते हैं इसलि वो एमोशन पैकेज के अंदर गुस्व है निकला निकल गया नहीं है इसले बहुत सारे लोग बोलते हैं मैं मुझ में कोई पाप नहीं नो तूह दूसे में हो पाप नहीं है मगर पाप का प्रभाव है तो उस पाप का प्रभाव को क्या करते हैं सच्चाई से रोक लेते हैं विद्ध रेवेलेशन ओफ टूथ वी ब्लोक दे प्रिवेलेंस ओफ सिन पाप की ब्रीडिंग को सच्चाई के दुवारा बंद करके रोक रखें सच्चाई कौन है इश्यू मशी है तो हमारा आश्राय किसके ऊपर बन रहा है इश्यू मशी के ऊपर बन रहा है सच्चाई के ऊपर जब हम आश्रायवान बन रहे हैं सच जब हम लोग डिकलायर कर रहे हैं सच जब हम लोग बोल रहे हैं सच को जब हम लोग प्राक्टिस कर रहे हैं तो क्या होती है पालप ब्रिड नहीं ओपर रहे है एसाना हम में हम कहेंगे हमारे क्या नहीं पाप नहीं कहेंगे तो हम अपने आपको क्या कर रहें दोका दे रहें ऐसा है ना दोका दे रहें किसको अपने आपको है जब हम अपने आपको दोका देंगे तो दूसरों को भी क्या करेंगे अ कि इसरे क्या करना चाहिए सच के उपर आश्रेवान होना अब उसी अध्याय का दस्वा वचन पढ़के देखो उधर बताएगे देखो अगर तुम कहो कि तुम में पाप नहीं किया कि हमने पाप नहीं किया क्या किया है इसे पहले किया है मगिया अभी क्या नहीं कर रहे हैं उसको अनुमती नहीं दे रहे हैं एक कि भूत सेल लोब को क्या बोलते इछ इस नयाओ अब इसिने मेरा पुराना पापें सब्सक्रभाच बजमसी क्या कर दिए माफ कर दी इसलिए मैं और पापी नहीं हूँ अ कर दिए क्लियर कर दिए कि अलो यह किन के बार में बताए जो कलीशिया के अंदर गुष कर आने वाले सेवकों के बार में पताए कि वो लोग बताने वो लोगो प्रचार करने वाला सब्जेक्ट है कि यह मुझे क्या नहीं है आप नहीं कि मैं पापी नहीं हूं कि मुनिश्य सब पापी हैं कि उसका हर्त मैं पापी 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 बोल कर गूमना नहीं कि मैं पापी पापी बोलने के वज़ा है मैं क्या बोल रहा हूं इस्यू मशी के उपर आधारित हो रहा हूं मेरी आसरा इश्यूमशी के उपर इसलिए यह जो यह वेक्ति लोग जो कलीशय के अंदर घुसका है वो लोग इश्यूमशी के उपर आधारित नहीं है किस चीज के उपर आधारित है पाप के उपर आधारीत है पापियों का उपर आधारीत है फिर जूट के उपर आधारीत है असत्य के उपर आधारीत है इशुमशी के उपर ये लोग का आधार ने ये वचन जो जो हमने पढ़ा कहीं भी इशुमशी के बारे में बता रहे हैं क्यों लो कहीं भी नहीं बोल र कर रहा है कि उसका लीशिया को छोड़ दो कि ऐसे विक्टियों से संगती छोड़ दो कि इसलिए यह लोग क्या चीज है कि इस्यू मसी के विशे में नहीं बोले अब उसकी दूसरी अधिया चौछवी वचन बढ़के देखो दो कचार देखो मैं उसको जान गया हूँ मगर उसकी जान गया इसका मतलब आगया नहीं मानूगा अरे जान गया इसका मतलब आगयां को मानना पड़ेगा क्यों जितना जानकारी हमें मिल रही है उतना सेक्यूर हम बन रहे हैं जितना जानकारी हमें मिल रही है उतना अपने आपको क्या कर रहे हैं स्ट्रॉम बना रहे हैं बलवान बन रहे हैं उतना वचन में हम लोग क्या बने आरोग्यवान बन रहे हैं उतना अपने आपको क्या कर रहे हैं बलपूर्ण बना के रख रहे हैं मगर कलीशिया के अंदर घुश कर भिन्नता लाने वाले लोग क्या चाहते हैं आरोग्योवान किसी को बनाने के मकसद नहीं हाना ये कल्ट चर्च सब देखो परमेशर के विरुद्ध में चलने वाली कलीशिया सब देखो वो लोग सब किस चीज के बारे में वो लोग ज़्यादा कॉंसेंट्रेटर है लोगों को गलत करने के लिए प्रॉमिनंस दे रहे है आया ना इसलिए उनके अंदर भिन्नता की स्पिरिट है वो लोग फरमेशर के वचन को जान कर भी उसको क्या नहीं कर रहे है कि कम्प्लीट करना नहीं चाहते है अभी उसी अध्याएं दूसरा देख च्छमा वचन बढ़के देखो हलो यहां पर किसके बारे में बताए गया है इशू मसी के बारे में बताए गया है बताए गया है एक और पर छेवा च्वा वचन बढ़ देखो कोई यह कहता है मैं उसमें मतलब इशू मसी में बना रखा हूँ अलो अगर तुम इशू मसी में हो तो इशू मसी जैसे चले वैसे तुम भी चलो तुम भी वैसा ही क्या करो आचरन करो अगर लोग इशू मसी के उपर चलते नहीं है इशू मसी के हिसाब से चलते नहीं है तो वो इशू मसी के उपर आश्रेवान नहीं है ऐसे बहुत सारे भाईयां कलीशिय के अंदर घुज गए हैं और घलीशिय के अंदर क्या लाते भिन्नता की आत्मा की बीज बो रहे हैं उनको युहना बोलता है उनको क्या करो उनको सही तरीके से बनाओ उनको अच्छी तरीके से वचन बताओ उसलिए ऐसे लोग अगर कलीशिया के अंदर आकर वचन घोशना करते हैं तो उन वचनों के उन वचनों को क्या करना से असल रीती के वचन के इसाब से कलीशिया के अंदर बताना जरूरी है अगर नहीं बताएंगे तो क्या हो जाएगा भिन्नता आ जाएगी कलीशिया किसी की फायदों के लिए चलने वाली चीज नहीं है कलीशिया परमेशर के उपर आधारित करने वाली फायदे में चलनी चाहिए लोगों को परमेशर के उपर आस्राइवान करने वाली जगा होनी चाहिए कलीशिया कलीशिया भाईयों का एक मिलन वाला केंद्र है जो की सब के सब मिलकर परमेशर के उपर आधारित वचनों के उपर आधारित पवितरात्मा के उपर आधारित उस रीती से कलीशिया क्या करना चाहिए चलने की जरूरत है इसलिए यूहना क्या करता है कलीशि को क्या कर रहें बोल कर बलवान बना रहे हैं इसलिए हमारा जीवन चाहिए हम अगर कलीश्या के अंदर भाईयां बनकर हैं हमें परमिश्र कलीश्या के अंदर योगिदान दिये हैं हमें भाईयों का नामिकरन से परमिश्र अगर हमें बुलाए हैं तो हमें एक चीज मालूम क करना चाहिए अबर लाइब स्टाइल शूड रिप्रेजंट लाइक जीसस हमारा जीवन का चाहिए शायली इसुमसी के जैसे दिखाई देना चाहिए अगर आज जीसुमसी इसुमसी जीवित होते तो मेरे जैसे होते बोलने का लाइक इसुमसी को समाचार बोलूगा मै इसुमसी को रिवील कर रहा हूँ अलो परमेशर तुम्हें कलीसिया के अंदर भाई का हिस्सा क्यों दिये ताकि यू रिवील क्राइस्ट तुम इश्यू को रिवील करो मसी को रिवील करो रिवील का मर्द आत्त क्या है छुपा एक चीज दिखा देना वैसे बोलने से समझ में नहीं आएगा नहीं दिखेओ डाइमंड जब तक डाइमंड मिटी के अंदर तब तक वह चिपा पडा है वेगर को डायमंड को मिटी धीरे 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 निकालकर निकालकर अगर खोधता जाता है तो क्या मिलता है रोशनी उपर उसके उपर पड़ते ही तुरंद क्या होने लगता है या कि देमांड क्या होने लगते चमकने लगता है कर ऋना हिसी ट्र dziक्त ड्रकड को लेकर अंधेरे वाले रूम में से रख दो क्या करेगा अपना चमक दिखाएगा कि उसा हि होना चाहिए हमें भी रिवीलिंग इस्यू मशी का revealing ऐसा ही होना चाहिए हम छुपे पढ़के पढ़े हुए परिस्तिती में कहा की पढ़े थे मगर इस्यू मशी ने हमें ढूड निकाला हम इस्यू मशी के क्या बन गए? diamonds बन गए diamond का काम क्या है? उसका originality दिखाना show your तुम कलीशिय के अंदर भाई बनकर प्रवेश किये, बन गए, भाई चाहरा के अंदर आ गए तो show your real identity as in Christ इस्यू मशी में तेरा जो शैली है उस चीज को तुम दिखाओगे कभी भी वो छुप नहीं रख सकता diamond को उसका value कब मिलता है? जब कोई उसे ढूड़ निकलता है तुम्हारा value कब तुम्हें मिला? जब इस्यू मशी ने तुम्हें ढूड़ निकाला तुम्हें कलीशिय के अंदर लेके रखा तुम्हें रोस्नी दी तुम्हें परमेश्वर की वच्चन की गहराई में लेके रखा तुम्हें आत्मा की अभिशेक में रखा तुम्हें परमेश्वर क्या करना चाहते हैं? इस दुनिया में इश्यू मशी को रिवील करने वाले व्यक्ति के हिसाब से डाइमेंड बना के रखे हैं तो फिर क्यों तुम भिनता लाकर? क्यों तुम कलीश्या के अंदर अलगपन लाकर? क्यों इस रिवीलिंग सेंस को बंद कर रहे हो? डाइमेंड को जितना भी तुकडा करो डाइमेंड डाइमेंड ही रहेगा आया ना? कलीशय को लोग कितना भी आड़र के तोड़ देने दो कलीशा कलीशय रहगा वह उसका कलीशय स्का कुछ भी बोलए कैसे भी तोड़के ले जाओ कलीश्य कलीश्य रहेगा इसलिए योहन ना यहां पे बहुत सारे लोगों को बोल रहा है कि तुम तुमारे अंदर भिन्नता को मत लाओ तुम तुमारे अंदर लोगों को हेट मत करो तुम तुमारे अंदर जूटे मत बनो तुम तुम अपने आप में क्या मत बनो गलत सत्य की व्यवहार मत करो प्लीज तुम परमेशर को जूटा मत मनाओ परमेशर की कलीसिया को जूटा मत मनाओ परमेशर की कलीसिया की भाईचारा को जूटा मत ढहराओ परमेशर की रेगलेशन को जूटे रीती से रिवील मत करो उसे रीती से विनएग होकर दरंद के साथ रोते हुए प्रार्थना के विंती के हिसाब से कलीसिया को युहना बता रहा है इसलिए आज के जमाने में भी कलीसिया के अंदर भाई चारा को तोड़ने के लिए भाई बनकर नाटक करके बहुत सारे लोग आएंगे मसीह के अंदर मसीह के नाम पर आकर मसीहत को ही डुबा कर तोड़ लाने वाले लोग बहुत अधिक कलीसिया के अंदर घुशा रहे हैं उनको रोकने के लिए क्या करना चाहिए कलीसिया के भाईया वो लोग मसी को रिवील करना शुरू करेंगे तो कभी भी ऐसे भिन तरीके वाले वाले लोग कलीसिया के अंदर आर नहीं रख सकते रुक नहीं सकते बिजनस करने वाले लोगों का एक कहावा है बिजनेस करो जूट बोलकर भी क्या करो कमाई फैलाओ बिजनेस करो जूट बोलकर भी क्या करो प्रॉफिट कमाओ मगर वो क्या है दोका है तुम जिस कस्टमर तुमारे चीज लेके जा रहा है वो धोका खा रहा है अरे एक बार धोका खाया हुआ वेक्टी दूसरे बार उदर आकर खरीदेगा क्या नहीं खरीदेगा ऐसे होना चाहिए कलीशिया के अंदर एक बार कलीशिया का अंदर की जो भाईचारा का भाईचारे में लोग ईसु मश्री को रिवील जब कर रहे हैं भिन्नता लाने वाले लोग अगर कलीशिया के अंदर भी आ गए उनका काम कलीशिया के अंदर काम नहीं लगेगा हलो इसलिए ऐसी भिन्नता वाली चीजों को क्या करना चाहिए कलीश्या के सदस्यों के अंदर से हटाना चाहिए भिन्नता लाने वाली जूटे हिसा है नहीं तो भाई भाई के वीच में विर्दता लाने वाली चीजों को क्या करना चाहिए तोड लेना चाहिए कैसे तोड़ सकते हैं ताकि इशु मशी को अगर रिवील कर सकते हैं वचनों के द्वारा इशु मशी को रिवील करो आत्मा के अभिशेक के द्वारा इशु मशी को रिवील करो अन्य भाषा बोलकर इशु मशी को रिवील करो बविश्यवानी बोलकर इश्यू मशी को रिवील करो चमतकारें करकर इश्यू मशी को रिवील करो विश्वास करकर इश्यू मशी को रिवील करो आत्मा के वरदान फर्मेशर हमें क्यों दिये इश्यू मशी को रिवील करो आत्मा के फल करमेशर क्यों हमें दिये, इश्यमसी को रिवील करो, रिवीलिंग जीसस रिवील करो कि आज भी इश्यमसी जिन्दा है, वो इश्यमसी जिन्दा मेरे अंदर है, मैं खुद इश्यमसी हूँ अगर एसी एक पहचन भाई चारा की अंदर आएगा तो कभी भी कलीश्या या कि अंदर बिंता नहीं आएगी कभी भाई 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 विरुद में कभी नहीं ठाहएंगे भाई भाई परमेशर के वचन विरुद नहीं खड़े रहेगा इसलिए युहना स्पाष्ट रीती से बता रहा है पुराने नियम नया नियम को मिलाओ मत मिला के लोगों को कन्फूशन मत दिलाओ उसकी पहचान दिलाओ जो कुछ भी पुराने नियम में हैं उन सब चीजों को इश्यू मशी ने क्या किया उनके जीवन की चरिया के द्वारा उन सब चीजों को फिनिश किया पूरनता दिलवाई इफिनिश डिल वाई अगर कोई इश्यू मशी के बारे में उसके फिनिश्ट एक्टिविटीज के बारे में वर्नन नहीं देता है डोंट एंटर्टेंट सच पीपल वैसे लोगों को ए कहिसे लोगों को कलीशिय के अंदर क्या मत करों एंटर्टेणी मत करवाओ कलीशिय उनकी नहीं उसी रीती से वचन के आधारित हमें क्या करना चाहिए इश्यमशी को रिवील इसलिए हमारे प्रार्थनाओं में विनितियों में एक ही चीज नहीं परमेशर मैं तुझे रिवील करते हुए एक जिंदगी मुझे दो I should reveal you Jesus I should reveal Jesus in my workplace मेरे काम करने ख्षेत्र में मैं इश्यमशी को रिवील करूँगा मेरे बिसनस में इश्यमशी को रिवील करूँगा में अपने चाल चलन में इश्यमशी को रिवील करूँगा मेरे बोलती में मैं इश्यमशी को रिवील करूँगा मेरे काम काज में मैं इश्यम मेरे अंदर सच है मेरे अंदर जोती है मेरे अंदर परमेशर की वचन की गहरा ही है मैं परमेशर की वचन को मानने वाला हूँ मैं नए कमनन्ट के हिसाब से वाला हूँ मैं परमेशर के उपर आधारित विक्ति हूँ दिखाओ इन चीजों को और बताओ आज भी ये शुमची जिन्दा है वो जिन्दा खुदा है हो सकता है वो जिन्दा खुदा बहुत सारे लोगों को परिवर्तन में ला सकता है कलीसिया के अंदर ला सकता है भाईचारा में ला सकता है संगती में ला सकता है इसलिए कलीसिया एक हॉस्पिटल बनना जरूरी है सबको एकसप्ट करने वाला एक हॉस्पिटल इसलिए कलीसिया के अंदर जूटे जूटे परमेशर के वचन बोलने वाले लोग भी आते हैं उनको भी हम लोग accept कर रहे हैं क्यों वो अंदर आए जूटे बनकर मगर अंदर से बाहर निकलते हैं वक्त अच्छे बनकर निकल जाने की कोशिश हमारे अंदर रहने चाहिए उस तरीके से कलीशय को हमें क्या करना जाए इश्व मशी के उपर आधारित इश्व मशी के उपर केंदरित कलीशय को बनाना है लट अट थाट्राई and make our effort to help people to focus on Jesus, depend on Jesus इश्व मशी के उपर आधारित होने के लिए इश्यू मशी के उपर आसरेवान होने के लिए इश्यू मशी को perfect person perfect example मान कर जीने के लिए कलीशया को तयार करेंगे भाईयों को प्रस्तुत करेंगे ये वचनों के द्वारा परमेश्वर हमें आशिश करें आए आके बंद करते हैं प्रार्तना करते हैं सुर्गिय पिता परम भिनता लाने वाली बहुत सारे भाईयां कलीशय के अंदर आएं परमेशर उन ficou परमेशर के वचन के दौरा सठीक कीजिए उनके अंदर की भिनता की आत्मा को दूर कीजिए कलीसिया तुमारी है परमेशर कलीसिया को आप ही बनाई है परमेशर कलीसिया को पूर्ण तरीके से आप ही का प्रभाव चलना चाहिए परमेशर कलीसिया को हमें बना के रखा है ताकि हम परमेशर इशुमशी को रिवील करकर कलीशिया को जागरत करके जागरन करके रखने के लिए हमें सहायता दीजिए भिन्नता, दुष्टता, अंधेरता इन सब चीजों को दूर रख कर कलीशिया को परमेशर के उपर आधरित करके इशु मशी को रिवीलिंग करने वाला एक कलीशिया बन कर रखा इसलिए धन्यवाद, आदर और महिमा सब कुछ आपके हाथ में हम सुपते हैं, इशु मशी के नामे मागते हैं, आमेन, हालेलुया